आज हम लोग इस वीडियो में प्रेसिडेंट से रिलेटेड Important MCQ's देखेंगे, specially from the Lucent GK Series। आइए शुरू करते हैं। तो आपको पहला क्वेश्चन बताना है, जो प्रेसिडेंट है हमारे इंडिया के, उनको इम्पीच किया जा सकता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल के तहत। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, तो ध्यान देना। आर्टिकल 61, आर्टिकल 61 जो है वो इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट से रिलेटेड है। इंपीचमेंट का मतलब होता है रिमूवल फ्रॉम द ऑफिस, मतलब प्रेसिडेंट को ऑफिस से रिमूव करने का जो प्रोसेस हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है, किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 61 के तहत। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये बताना है, जो हमारे राष्ट्रपति हैं उनके पास इमरजेंसी के कितने पावर्स होते हैं। तो करेक्ट आंसर जाएगा that is option B, that is 3 types. एक होता है आर्टिकल 352 की बात करें तो इसके अंदर जो है नेशनल इमरजेंसी की बात की गई है। फिर है आर्टिकल 356 जिसमें स्टेट इमरजेंसी और प्रेसिडेंट रूल की बात की गई है। तीसरा जो पावर है वो आता है आर्टिकल 360 में, जिसमें फाइनेंशियल इमरजेंसी की बात की गई है। तो ये तीन टाइप के पावर्स जो है हमारे प्रेसिडेंट के पास होते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपको ये बताना है जो हमारे प्रेसिडेंट जो है इंडिया में कितनी बार री इलेक्ट हो सकते हैं। इसका करेक्ट आंसर आएगा that is any number of time, कितनी बार भी आप इलेक्ट हो सकते हैं। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इससे रिलेटेड कोई भी लिमिटेशन नहीं दिया हुआ। अगर हम यूएस की बात करें तो वहाँ पे 2 टाइम्स प्रेसिडेंट जो है वो आप वहाँ पर इलेक्ट हो सकते हैं, बट इंडिया में ऐसा कोई कंडीशन नहीं है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन आपको ये बताना है इसमें से कौन सा अपॉइंटमेंट जो है President of India के द्वारा नहीं होता। अगर हम स्पीकर ऑफ लोकसभा या डिप्टी स्पीकर ऑफ लोकसभा की बात करें,
इनको इलेक्ट किया जाता है, लोकसभा मेंबर के द्वारा इनको इलेक्ट किया जाता है।
ठीक है, और वो जो वोट करते हैं, जो इलेक्ट करते हैं बेसिकली वो सिंपल मेजोरिटी से करते हैं। इस तरीके से इनका अपॉइंटमेंट होता है। तो इसका अपॉइंटमेंट हमारे राष्ट्रपति नहीं करते, जबकि chief justice of India, governor of state and prime minister, तीनों का अपॉइंटमेंट जो है हमारे राष्ट्रपति प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। तो करेक्ट आंसर जाएगा that is option A, that is the speaker of Lok Sabha. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको ये बताना है जो हमारे प्रेसिडेंट है वो किसको अपना रेजिग्नेशन लेटर देते हैं। अगर हम लोग रेजिग्नेशन की बात करें तो अपना जो रेजिग्नेशन है वो वाइस President of India को वो देते हैं। अगर हम President of India के अपॉइंटमेंट की बात करें तो उनका अपॉइंटमेंट नहीं, उनका इलेक्शन होता है। किसके थ्रू होता है? इलेक्टोरल कॉलेज के थ्रू होता है, ठीक है। अब इलेक्टोरल कॉलेज से भी रिलेटेड कई बार एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलता है, तो ये आपको ध्यान देना है। तो इसमें कौन होते हैं? इसमें इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं पार्लियामेंट के एंड लेजिस्लेटिव असेंबली। बट आपको ये ध्यान देना है इसके अंदर अगर हम स्टेट लेजिस्लेशन की बात करें तो वहाँ पर लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात नहीं हो रही, यहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली की बात हो रही है, राइट। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन जाता है, जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं हमारे कंट्री के, क्या वो इलेक्टोरल कॉलेज के पार्ट होते हैं? इसका आंसर आप हमें कमेंट में बताइए, राइट। देखते हैं आप में से कितने बच्चों का इसका आंसर आता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो मैक्सिमम एज लिमिट जो होता है प्रेसिडेंट का वो क्या है? तो इससे रिलेटेड कोई भी एज लिमिट मेंशन नहीं है। अगर हम लोग मिनिमम की बात करें तो 35 ईयर्स जो है कम से कम चाहिए होता है, बट मैक्सिमम के बारे में यहाँ पे मेंशन नहीं है, राइट। ये आपको ध्यान देना। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति भवन जो है वो किसके द्वारा डिजाइन किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा that is option C, Edwin Lutyens. तो एडविन लुटियंस ने जो है राष्ट्रपति भवन को डिजाइन किया है। साथ ही अगर हम बात करें इंडिया गेट एंड <clears throat> पार्लियामेंट की बात करें, उसका भी डिजाइन इसी के द्वारा किया गया है, तो ये आपको ध्यान देना है। और इसी राष्ट्रपति भवन को पहले वाइसरॉयज हाउस भी कहा जाता था, ठीक है, तो आप लोग ध्यान दें। और ये कहाँ पर सिचुएटेड है? ये आपका रायसीना हिल पे सिचुएटेड है, राइट। दिल्ली में रायसीना हिल कहते हैं। इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आगे हम लोग देखेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है द प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस या अध्यादेश, ये कितने दिन तक रहता है? जब भी राष्ट्रपति के द्वारा कोई अध्यादेश लाया जाता है तो उसके बाद सिक्स वीक्स के अंदर पार्लियामेंट को इसको अप्रूव करना होता है, अदरवाइज इसको लैप्स कर दिया जाता है। अगर ऑर्डिनेंस उस टाइम पर लाई गई हो जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं हो, तो मैक्सिमम जो टाइम जो होता है, मैक्सिमम यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ, मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, जो मैक्सिमम जो पीरियड जो होता है, टाइम होता है दो पार्लियामेंट सेशन का, वो सिक्स मंथ होता है, ठीक है। तो सिक्स मंथ वेट करना पड़ता है एंड देन सिक्स वीक के अंदर उसको करना पड़ता है। तो टोटल अगर पूछा जाए कि मैक्सिमम टाइम कितना लगता है तो उसका आंसर कितना जाएगा, six month and six week, ठीक है। तो ये आप बात ध्यान दें, राइट। अगर मैक्सिमम पूछा जाए, बट जनरली पूछा गया इस क्वेश्चन के अंदर तो यहाँ पे सिक्स मंथ आपका आंसर जा सकता है, राइट। अगर यहाँ पे मंथ्स ऑप्शन में नहीं होता, सिक्स वीक का होता तो डिपेंड करता क्वेश्चन कैसा है उसके अकॉर्डिंग फिर आंसर जाता है। सिक्स वीक भी जा सकता था, तो that will depend on the type of the question, right. यहाँ पर जो आंसर जाएगा वो सिक्स मंथ जाएगा, राइट। भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इंपीचमेंट प्रोसेस जो होता है प्रेसिडेंट का, वो कौन स्टार्ट कर सकता है? ऐसे क्वेश्चन बहुत फ्रीक्वेंटली आपको एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं, राइट। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा one fourth member of the either house of the parliament. Parliament के जो भी हाउस है, लोकसभा या राज्यसभा, उसके जो वन फोर्थ मेंबर हैं वो अगर सपोर्ट करते हैं तो वो रिजोल्यूशन वहाँ से पास हो जाता है। फिर उस रिजोल्यूशन पास होने के बाद फोर्टीन डे का जो है नोटिस जाता है हमारे प्रेसिडेंट को, और उसके बाद प्रोसीडिंग शुरू होती है। एंड आफ्टर प्रोसीडिंग जब वो कंप्लीट हो जाती है हियरिंग, फिर लोकसभा एंड राज्यसभा दोनों में इधर हाउस की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे two by third of total member, जो टोटल स्ट्रेंथ होता है टू बाय थर्ड ऑफ लोकसभा का and two by third of Rajya Sabha का, उन दोनों केस में अगर पास हो जाता है लोकसभा एंड राज्यसभा से, फिर आप कहते हो जो पावर जो होती है प्रेसिडेंट की वो सीज हो जाती है। अभी तक तो ऐसा हुआ नहीं हो, अगर फ्यूचर में कभी ऐसा होगा तो पता चलेगा, बट ये एक प्रोसेस होता है इम्पीचमेंट का। बट स्टार्ट कहाँ होता है वो, चाहे लोकसभा से राज्यसभा किसी से हो सकता है, वहाँ पर वन फोर्थ मेंबर का सपोर्ट चाहिए, one fourth member of the either house, चाहे वो लोकसभा से या राज्यसभा। पहले या अगर लोकसभा में जाएगा तो वन फोर्थ मेंबर लोकसभा के अंदर चाहिए होंगे, और फिर वहाँ से अगर पास हो जाएगा then again one fourth member वहाँ पे राज्यसभा में चाहिए होंगे, राइट। तो इधर हाउस में जा सकता है, पहले लोकसभा में जाएगा तो राज्यसभा से निकलेगा, और अगर राज्यसभा में एंट्री होगी तो एग्जिट होगी लोकसभा से, तो दैट डिपेंड, राइट। तो ये आपको ध्यान देना है। तो करेक्ट आंसर जो जाएगा इसका option A will be correct in this case. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। President of India जो है किसके द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं? अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया भी था, ये इलेक्टोरल कॉलेज के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। और जो इलेक्टोरल कॉलेज के अंदर जो मेंबर्स जो होते हैं वो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं पार्लियामेंट के, और जो स्टेट असेंबलीज होता है, एक्चुअल में हम लोग लेजिस्लेटिव असेंबली की बात करते हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात नहीं करते हैं।
ठीक है, जिसको हम लोग हिंदी में विधानसभा कहते हैं, ठीक है। विधानसभा के जो इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं वो इसके पार्ट होंगे, चाहे वो यूनियन टेरिटरी के हों या किसी स्टेट के हों। कभी भी ये लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात नहीं करेंगे, विधान परिषद की बात नहीं करेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर प्रेसिडेंट के एज की बात करें एज पर द एलिजिबिलिटी जो होती है प्रेसिडेंट की, वो कितनी होती है? तो अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस भी किया था, मिनिमम थर्टी फाइव ईयर्स तो चाहिए ही होता है, तो thirty five years will be correct in this case. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेयर इज रायसीना हिल? ऐसे क्वेश्चन आते भी हैं, राइट, आपको पता होना चाहिए। जो हमारा राष्ट्रपति भवन है, अभी थोड़ी देर पहले हम डिस्कस भी किया था, वो कहाँ पे सिचुएटेड है? हमारे रायसीना हिल पे सिचुएटेड है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कभी कभार ऐसे भी क्वेश्चन बन जाते हैं, तो आपको ध्यान देना है। तो करेक्ट आंसर जाएगा that is option A in this case. तो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में इतना ही। हम अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर प्रेसिडेंट से रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आएंगे। So dear students, in the next video, till then bye bye.